नमस्कार दोस्तों PSSM Blessings परिवार वडोदरा से मैं मिशा गुप्ता J Z Knight द्वारा चैनल पुस्तक RAMTHA-the White Book के अध्याय छः और ऑडियो नंबर 21 में आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, इस चैप्टर में RAMTHA हमें हमारी मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में बताएँगे। तो आइए शुरू करते हैं। RAMTHA हमसे एक प्रश्न पूछते हुए आरंभ करते हैं। क्या आप पुष्पों से कम हैं? उनका जीवन क्या है? वे परिपूर्ण कलियों से पैदा होते हैं जो सूर्य की गर्म किरणों से पूरी तरह खिल जाते हैं। उनकी अद्भुत खुशबू पवन को एक सुगंध से भर देती है, जिससे सभी चीजें नए जीवन की आशा में प्रसन्न हो जाती हैं। वे पक्षियों को उनकी उड़ान में, मधुमक्खियों को उनके परिश्रम में और मनुष्य को उसकी प्रसन्नता और प्रेम की खोज में निखारते हैं। तो अद्भुत पुष्प एक बीज स्थापित करता है ताकि वह फिर से आ सके, और जब पुष्प झड़ जाता है और फल निकलता है, इसे बुद्धिमत्ता कहा जाता है। वही जीवन का फल है। और जब फल खा लिया जाता है और शरद ऋतु का मसाला और फसल भूमि पर होती है, तो पेड़ उत्तरी हवा से कांपना शुरू कर देता है, अपनी अद्भुत पत्तियों को खोना आरंभ कर देता है, जब तक कि वह वहाँ खड़ा नहीं हो जाता, स्पष्ट रूप से नग्न। जब महान श्वेत सन्नाटा आता है और पेड़ों की टहनियों को घने चमकदार चमक से भर देता है और सब कुछ ठंडा और बंजर हो जाता है, तब पुष्प कहाँ होंगे? यह स्मृति में है, यह बुद्धि में है, यह पिछले वसंत के विकास में है और यह फिर से उभर रहे हैं, क्योंकि जब ऋतु बदलती है और सर्दी चली जाती है तो कलियाँ फिर से आती हैं और देखो एक और पुष्प खिलता है। यदि जीवन की निरंतरता को एक ही पुष्प में देखा जा सकता है, तो आप यह क्यों सोचते हैं कि आप एक पुष्प के जीवन से कमतर हैं? क्या आपको लगता है कि आप केवल वसंत ऋतु में खिलते हैं, गर्मियों में फल उत्पन्न करते हैं, पतझड़ में अपने पत्ते गिरा देते हैं और फिर सर्दियों में मर जाते हैं? लेकिन क्या आप महानतम पुष्प से भी महान नहीं हैं? क्या आपका जीवन अधिक महत्वपूर्ण नहीं है? वास्तव में यह है। और जैसे हर वसंत में फूल खिलते रहते हैं, वैसे ही आप एक के बाद एक जीवन जिएंगे।
आपके पुष्प आपके द्वारा देखे गए सभी मौसमों के बारे में एक अच्छी कहानी बता सकते हैं। तभी एक छात्र उनसे पूछता है, मेरी माँ की पिछले वर्ष मृत्यु हो गई और मैं जानना चाहता हूँ कि क्या वह अभी भी जीवित हैं और यदि हैं तो क्या वह खुश हैं? इस पर रामथा उनसे पूछते हैं, क्या आप मृत्यु में विश्वास करते हैं मास्टर? तो छात्र कहते हैं कभी कभी मैं ऐसा करता हूँ, लेकिन अधिकांश समय मुझे यह एहसास होता है कि शायद हम तब भी जीवित हैं। मेरे तीन बच्चे हैं और मैंने उनके विषय में जो देखा है, यहाँ तक कि जब वे पैदा हुए थे तब से, वह यह है कि प्रत्येक का एक बहुत ही अलग व्यक्तित्व था, जो वास्तव में उनके बड़े होने के बावजूद बहुत अधिक नहीं बदला है। यहाँ तक कि हमारी बिल्लियाँ और कुत्ते भी उस समय से ही एक निश्चित व्यक्तित्व वाले थे जब से वे बहुत छोटे थे। कभी कभी मुझे विश्वास ही नहीं होता कि उनका व्यक्तित्व केवल इसी जीवन में विकसित होता है। तो यह मुझे सोचने पर विवश करता है कि संभवतः हम पहले भी जी चुके हैं और आगे भी जीते रहेंगे। Ramtha कहते हैं, बहुत बुद्धिमत्ता वाला अवलोकन है आपका। मैं आपको एक महान सत्य बताऊँगा और मैं चाहता हूँ कि आप इसे कभी ना भूलें। जीवन कभी समाप्त नहीं होता। यह सच है कि आप शरीर को क्षत विक्षत कर सकते हैं, आप उसका सिर काट सकते हैं, आप उसको फाड़ सकते हैं और उसके साथ हर घिनौना काम कर सकते हैं, लेकिन आप कभी भी उस व्यक्तित्व को नष्ट नहीं कर सकते जो अवतार के भीतर रहता है। एक पल के लिए विचार करें कि कोई किसी विचार को कैसे नष्ट कर सकता है, उड़ा सकता है, चाकू मार सकता है या युद्ध कर सकता है। आप नहीं कर सकते। और सभी जीवित प्राणियों की जीवन शक्ति, चाहे मनुष्य हो या जानवर, विचारों और भावनाओं का अदृश्य समूह है, जिसे आपका व्यक्तित्व कहा जाता है, जो शरीर के मुखौटे के पीछे रहता है। जो चीज़ शरीर को गुण, जीवन शक्ति और चरित्र प्रदान करती है, वह विचार का अदृश्य गुण है, जो ऊर्जा है। यही वह चीज़ है जो मुँह को काम कराती है, आँखों को काम कराती है, अंगों को काम कराती है। यह अद्भुत ऊर्जा है जो सभी छोटी तंत्रियों को खींच रही है, जैसे कि वह थे।
कोई भी चीज़ कभी भी ऊर्जा को नष्ट नहीं कर सकती। कोई भी चीज़ किसी से जीवन शक्ति नहीं छीन सकती। मृत्यु एक बड़ा भ्रम है, क्योंकि जो बनाया गया है, वह कभी नष्ट नहीं हो सकता। मृत्यु केवल शरीर की होती है, वह तत्व जो शरीर में रहता है और संचालित करता है, जल्द ही वापस आ जाएगा और दूसरे अवतार के साथ एकीकृत हो जाएगा यदि वे चाहे, क्योंकि जीवन शक्ति जो मांस की दीवारों के भीतर रहती है, वह चलती रहती है। इसे याद रखें। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस धरातल से चली जाने वाली आत्माओं का क्या होता है। जब शरीर प्रभावी नहीं रह पाता है तो ऊर्जा इकाई की आत्मा द्वारा वापस ले ली जाती है। हर चीज़ में एक आत्मा होती है, यहाँ तक कि जानवरों में भी एक आत्मा और जीवात्मा होती है। यदि ऐसा नहीं होता तो उनके पास अपने जीवन को बनाए रखने के लिए आवश्यक ऊर्जा और रचनात्मकता नहीं होती। एक बार जब जीवात्मा आत्मा को बाहर बुलाती है और उसे उसकी गुहा से मुक्त कर देती है तो चीज़ें सुस्थिर और शांतिपूर्ण हो जाती हैं। आपके धर्म से जुड़ी एक कहावत है, देखो, ईश्वर के पालने में कोई पीड़ा नहीं है, कोई आँसू नहीं है और कोई दुख नहीं है। यह सत्य है, क्योंकि जब आप इस धरातल से जाते हैं तो आप शरीर की प्रवृत्तियों और संवेदनाओं से मुक्त हो जाते हैं। इसका अर्थ है कि अब आपको भय या शरीर की पीड़ा और दर्द या शरीर की भूख या समय का भ्रम जो चिंता का कारण बनता है, अनुभव नहीं होता है। भौतिक शरीर से जुड़ी सभी चीज़ें अब नहीं रहती और आप उस स्थिति में होते हैं जिसे यूटोपिया या स्वप्नलोक कहा जाता है। अब आप ईश्वर के पालने में होते हैं। शरीर की मृत्यु निद्रा में जाने के समान है। एक बार जब जीवात्मा आत्मा को बाहर बुलाती है और उसको उसकी गुहा से मुक्त कर देती है तो वह शरीर में ऊर्जा केंद्रों, जिन्हें सील या चक्र कहा जाता है, उसके माध्यम से ऊपर की ओर यात्रा करती है। आत्मा, जो कि स्मृति है, शरीर की कोशिकीय द्रव्यमान को अंतिम सातवें चक्र के माध्यम से छोड़ती है, जिसे पीयूषिका ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्लैंड कहा जाता है, जो सिर के केंद्र में स्थित है। उस मार्ग को प्रायः पवन की ध्वनि के साथ एक सुरंग के माध्यम से यात्रा के रूप में अनुभव किया जाता है। सुरंग के अंत में जो प्रकाश दिखाई देता है, वह आपके अस्तित्व का प्रकाश है, आपके अस्तित्व की आत्मा है।
एक बार जब आत्मा शरीर छोड़ देती है तो शरीर समाप्त हो जाता है और इकाई एक स्वतंत्र आत्मा बन जाती है। इसमें बस एक क्षण लगता है और यह पीड़ा रहित होता है। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। आप सबका बहुत बहुत आभार।